बुड़े स्काल को हनीमून देरे समय पची बुड़ा बुड़ी योरप जान लागे काले अमयका मा रहे को ससुडाली मा पनी पुगी हालों भनने योजना बनायों जवानी को जिन्दगी पार गरी सके पाची बास्तम मा विदिस प्रामड को तेती लाला सा लागतो रहे ना चर काठमाणू बाट डिल्ली, जिर्मनी र इंगलेंड भाई अमयका पुगने टिकट को मुल्य का बारे मा मयले बिविन्न एरलाइन सरुमार्फत बुजने काम गरे एकनोमिक क्लास को टिकट सस्तमा बार से डॉलर सम्मा परतो रहे चा तर बिजनेस क्लास को टिकट बने चार हजार डॉलर भन्दा घटी मा कसे लिदिये नान 28 से डॉलर को फरक, एउटा टिकट को जंडे 2 लाख रुपे है को फरक 16 हरुले जिद्धी गुरे पनी बिजनेस क्लास को टिकट किन्न मै ले चाहि ना कश्त गय सब 44 बर्स सम्मा अथक प्रियास करे रहा दुपे तर रहा wraषा कमाई सक्फे पर पनी मै ले बिजनेस क्लास कु टिकट आखा चीम ले रहा निर्थाक को संगा किन्न सकी ना अल्क बलुबš, भुब्एष, प्रतिनुष्यां कस्यानगरे सी, ओंसाना भोलागे म्मोहालखव्या जूटी अल्क में पॉपणिन। अईली पनी बजार जान्दा दस पार बरस अगीको भाव को आधार में सुच्छू। पहली पहली विदेश जान्दा 30-40 डॉलर मा रामरे होटेल मा बस्ते। 15-20 डॉलर मा मोटेल हरु मा अराम ले बस्ते। नेपाल में पनी 2-3,000 मा सूट किन्थे। विदेश जान्दा कुणे चीज किन्दू पारे भाने दिमाग ले कैलकुलेटर मेशीन ले भानता पनी चाड़ो डॉलर रण नेपाली पैसा को हिसाब किताप गरी हाल थे। कत्ती चीटो, साना तिना जोड घठाव गारता पनी कैलकुलेटर मेशीन चाइने, विदेश मा पुगदा मा चाइन येती डॉलर को येती नेपाली भाने रा तुरूंते थाप आई हाल नेई। काथमाडो बाट डिल्ली होताई हामी जर्मनी को बोन शाहर पुग्यों। बोन मा पहले दुई चुटी गई सकेको थिये, शुशिला का लागी चाइन यो पहलो जर्मनी प्रामार थियो। बोन शाहर को मध्य भाग मा रहेको, अगलो चर्च को गिर्जा घर ले बोन लाई डोमिनेट गरेको थियो। तेसलाइ ट्या डोम भनी तो रहे छा। बोन को जुन्चुके गल्ली बाट पनी डोम को गिर्जा घर सपस्त देखिन छा। साना साना चार पाटे ग्रे नाइट का ढगा मिलायर छापे को बोन को सडक शुशिला लाई थेरे मन पर्यो। अनी चार पाँच तले साना साना रंगी बिरंगी घर हरुले बोन को आफने किसिम को परिचे दी रहे का थी। शुशिला को ठुलो सोखो जहां पनी तस्वीर खिचनी। राम्रो घर, राम्रो बंगेचा, राम्रो स्मारक आधी देखना साथ अगारी ठिंग उभियेर तस्वीर खिचनी उनको ठुलो सोख चा। तर कोठामा न गई सबाक अक्छे बाट शाहर गुग्न गए काहोंदा कैमरा लियेर जाने बिर्शिये चों। मलाई होटेल सम्भा पुग्न ज्याउ लागयो रशुशिला लाई आज तस्वीर नकी चों, भोली की चों भनें। शुशिला ले कहां मानेंड़ां। आफ्र परस बाट पैसा निकालेर होटेल मा आफुशीत चोंडाचा देपनी और कोयोटा सस्त कोडाक कैमरा कीनी हाली। अनित की थियो। दुई घंटा मा दुई रोल फिल्म तेही सिद्ध्याई दीन। शुशिलार मा डोम मा खमते थियो। मौसम बड़ो रामरो थियो। टनन घाम लागे को थियो। तरपठक के करभी थिये न। चीश्वा हावाली गरता न्यानू ज्याकेट लाएर पनी घंताप न सक्किन थियो। डोम को अगाडी मेच मा बसते जयमनी को आइसक्रीम खान थाले हामी। तो पनी बुडिसकाल मा अंगालो मारे र। मग मगे चल छा तस्तोरे बार। हो साकार भैचा सारास। तिम्रो पी रती काती भ्यारो। ठीक हामरो अगाडी युटा अंद मांचे वायलीन मा वेथो वेन का अत्यनत रामरा धून हरू बजाई रहे को थियो। आखा चिमले रा सुनता ठीक डीवीडी सुने को जस्तो भान हों थियो। उसका अगाडी रहे को वायलीन को बाकस मा मानिस रू पैसा राकी दिन थे र कैचेन धून सुने रा जान थे। मध्यान मगन भायर उसको धून सुनते थियो। आधा खंटा जती धून बजाई सके पची पैसा जम्मा गर दै तो अंधो मानिस ते स्थाओं बाट जान लागयो। उँ भुई मा चाम चाम चुम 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 गर दै पैसा बटूल दै थियो। र केई पैसा उसको हाथ ले छुन सकी रहे को थिये न। मा उठे र उभायती र गाये र माईले पैसा बटूलना मदद गरी दिये। माईले पने खलती बाट बीस ड्वेच माग चुके र उसको हाथ मा राहकी दिये। उसले अंग्रेजी भासा बाट मलाई धन्यवाद दियो। उसले मा इली सोदे तपाई येती रामररी वायलीन पजाण होतो रहे चा तपाई किने ठुलठुला ओपरा हरू र हर्मोनिक कमपोनी हरूमा काम गर्न होन्ना। उसले मुसुक कहां सी मलाई जवाफ दियो। मा साधारन मानिस सरुकाने मित्त गाउँ छू। जो ओपेरा संगीत सुनना जाना सकते नन। मैं एक संगीत कार हूँ। मेरो संगीत देखावटी धनाड्डी संगीत प्रेमीहरू का लागी भन्दा पनी साधारन र सचा संगीत प्रेमीहरू का लागी हो। अंधो संगितकार को त्यक्कुरास्तोने पची मा सोस्टम बाद देभाई। हामरो नेपाल मा पनी थुप्रेग गीतकार हरू, संगितकार हरू रा सारंगी कलाकार हरू छन। उनी हरूले आफनो गीत संगित लाई काटमाडो शहर मा किन प्रदसन गर्ना न सक्के का। हामरा पुर्खा हरूले सास्कृतिक नाचकान गर्ना का लागी ठोल-ठोल मा डबली हरू बनाई देएका छन। हनुमान धोका मा, असन मा, भोटाईटी मा, इंद्र चोट मा, पाटन मा, भक्तपुर मा। तर त्याहा हैं हामरा नेपाली हरू जुआर तास खेलन तल लीन चन। तर कहीं पनी यसता गीत र संगीत का कारेक्रम गर्न रहेका छैना। संगीत कारले गीत र संगीत बजायारा स्रोतालाई आनंद पुर्याओं देए दुचार पैसा आफुले कमाउन खोजेवाने के बिक्रिन चारा। चाय तो विरेंद सभाग्रिये मा होस चाय प्रक्यापरतिस्ठान मा वहा हनुमान ढखाको डबली मा किये फ़रक पर चरा। गीत कायरा पैसा लिधैमा कोही मागने होन छरा। हामरो नेपाल मा युवा गितकार र संगितकार हरुछन, दोहरी गितकाउने रैथाने कलाकार हरुछन, थुप्रेचन गंदर्वा हरुपनी, तर कहां गये उनिहरू, उनिहर को परमपरागात पेशा लोप हो दैचा, आफनो संगित को पेशा छोडेर, विदेसमा बाटो बना जानू भन्दा, आफने संगित नेपाली र विदेसी स्रोता हरुलाई सुनाओना सक्कियो माने, एकता आफनो पेशा बाट्च, दोसरो आफुलाई आर्थिक फाइदा होंच, तेसरो संगित का माधे माट नेपाल को सांस्कृतिक तरोहर रूपी सुन माधी सुगन्द थप डोर्पि सुन सक्किन छा, यस मा पेशा कत संगित कार ले मात्र लागने होई न, संगित मा लागने यो रंग करमे कलाकार हरूले र नेपाल सरकार ले पनी शार का ठांब ्ठांमा, यस्ता कारेकृम भरु चलाऊना संगित कार हरूलाई उच्साहिद बनावनु पर चा, पा पसमा छुन समेत लजाओने हामी जोई पोई अंगालो मारेर पसल पसल हेरताई बिस्तारे अगाडी पड़ते गयों। बुडे सकाल मा अंगालो मारेर हेरता पनी रमाईलो लागतो रहेचा। हामी जयमनीको अरकुषार कोलोन पुग्यों। साचे बिवापस्च्यात पनी मानी सरूले गुम्न जानू परतो रहेचा। घर मा बसता सानातीना कुरामा पनी खटपट हों थे हामरो। तर जुन दिन देखी हामी विदेश प्रमण मा गयों जगडाता ठैम में बंद भायो। हामी तर रामरो मीठो खाने ठांग ठांग मा घुम्ने औनी रामरा रामरा बंगयचा देख्यों भने मेच मा घंटाउं सम्म बसे रा रमाउने पोगार न थाले। बोन बाट कोलोन पुग्ये पाची त्यां दुई-तिन दिन जाती बसने योज ना थियो। तर कलोन रब बोन को शहरी या भावतिक सुरूप मा कुने फरक नभाय को देख्ये पाची शुषिलाले होई न अब जयमनी मा घुम्न पुग्यों लंडन जाऊं भने। हवाई जाहाज को टिकेट काठ माड़ू में किनी सकेको भाय पनी शुषिलालाई कमसे कम रेल मार्ग बाट यूरोप देखाऊं छु भन्यों दिस्ते मैले राखी। हामिले कोलोन बाट फ्रांकफर्ट हों दै लंडन सम्मा यूरो रेल बाट सफर करू। लंडन पुगे पची बुडिसकाल मा रवाउना आयकाले मजाने गरों वहने रा हामिले पांस तारे होटेल मा बसने विचार गरों। तर लंडन को होटेल को भाव असाधे असाधे महंगो रहे छा। बेलायत भने पची शुषिला को मन हुरुक के हुन छा। अंग्रेईस हरुको तुदेश, तेसमा पनी बकिंगम पैलेस, राजकुमारी डायना को दरबार, अनी लता मंगेश करले गायाएको अल्बर्ट मेमोरियल हौल। यूरप गम्न जानू हन्दा पैले शुषिलाले परिकल्पना करेको लंडन का आकर्सक स्थलहरु इने होन। जंगबादूर का पाला देखी समकालीन संपोर्ण नेपाली हरु लाई संदै आकर्सीत पारी दहने यो अईतिहासिक बेलायतले शुषिलालाय मात्र होईना मलाय पनी संदै यहाको प्रमडगार्णा जकचक्याय रहन छा। लंडन जाना मलाय संदै मन पर्छा शुषिला को तक कुरे भायना। एकचेन हिने पची थकाय लागनी प्रत तुरून्ते टाक्सी लिवुँ भननी शुषिला लंडन को सड़क मा हिट्डूल करदा पठक कै ठाकी नन। हामीले घंटाउं सम्मा अक्सफुर्ड स्ट्रीट ओहर दोहर गारने, ट्रफल गर स्क्वेर मा मेक्सिकन खाना खाने, सोहो को परेटकी एस तल घुमने अनि ठकाय लागे पची बिलाबकत फुटपात को मीच मा बसनी गर्यों। सोहो संगाई रमाईलो चाइना टाउन छा, अनि नजेकाई बिश्चो प्रसिद्ध थुप्रे थियेटर हाल हरु छाल। ती हाल हरुमा राम्रा राम्रा नाटक हरु चली रहे का थिये। अप्रा नाटक हरु हेरने मेरो सोख थियो, तरा मेरी स्रीमा तीलाई पठके मन पर दाई न थियो। एकलाई ओललाई होटेल मा राखेरा पचासो पाउंड को टिकट की नेरा कीन हेरने। हामी दुए जना नाटक हेरना गउयों वाने, सुशिला नाटक हेरता हेरते निदाई हाल्चिन बनने कुरा मलाई ठाथियो। निदाउने मात्र होई ना, कस्त वाईयात नाटक देखायेको वाने रिशाउन बनी बेर थियेना। उनलाई सब भंदा बड़ी मन परेको ठाऊं हेरोड को डिपार्टमेंट स्टोर हो। किन्ने केई होई ना, खाली हेरना मात्र जानी। कुने चीज किन्नुने छाईना वने हेरोड मा जानू को किया अर्थ। तर उनलाई राजकुमारी डायना को समझना हेरोड ले कराऊंदू रहेचा। कस्ति मुर्खा आई माई होलीन। राजकुमार लाई छोले रहा एवटा व्यापारी का छोरा सित लागी छन। हेरोड को डिपार्टमेंट स्टोर मा डूलदे गारता शुषिला समय समय मा मलाई भन्ने गारती। लंडन हेरने शुषिला को जूस देखेरा मलाई पनी रमाईलो लागयो। एक हापता का लागी मैले जमिन मुनी बाट चलने मेट्रो ट्रेन को ठिकट लीए। स्टीशन पनी होटेल नजीके परेको होंदा हमेले दीन भरी ट्रेन मा ओहर दोहर गरताई दृष्याओ लोकन गर्यों। पहले पहले बेलायत आउँदा न देखिये का लंडन का कतिपैस मारा करू रभावन हरू हेर न पाईयो। पचीता ट्रेन मा सफर नई कार्ना नरू चाओने मेरी सिम्मती एकले बढ़ी ट्रेन चाड़ने भईं। तेस पकत को लंडन यात्रा मेरो सातों लंडन यात्रा थियो। मैले पहले लंडन प्रामार तेस बंदा पई तीस बरस पहले गरे को थिये। जती चोटी तो देसमा गया पनी मैले लंडन मा कोने खास परिवर्तन देखी न। तेही सरसफाई तिने कलात्मक भवन हरू। तिनमा ठुल्ठुला पिलर, पिलर माती वरंड लांचा ज्याल हरू। छत का आकरसक भुर्जा हरू। अनि हरे घर का अगाडी रॉट आइरें का भरें र बुट्टावाल बार हरू। 35 वर्षा पहिले देखेको हेरोड डिपार्टमेंट स्टोर रबबकिंगम तरवार जस्ता का तस्ताई आकरसक थीए। तेही दुई तल्ले डबल डेकर बस अनि चिटिक का परेका तिसते पुराना ओस्टिन टैक्सी हरू। मलाई लागयों सब्बेताको ठुलो उचाई मा पुगे पाची शायद ठेरे परिवर्थन को आवशिक्ता होंतो रहे नाचा। 32 वर्षा पहिले देखिये का सडक का ताया बाया का फल्फुल पसल हरू तिस बेला बनी जोका त्यू थीए। फल्फुल पसल संगई माचा र तारेको आलू याने बेलायत का प्रसित्त फिस र चिप्स का पसल हरू उस्ते थीए। मलाय लंडन मा सबंद मन पड़े नैं फिशन चेप्सो। हिऊंचस्ता सेता माचालाई पावरोटी को धूलो मा पोतेर सुनावलो रंग मा तारेको कर्ड फिश र लामा लामा अलू चेप्सरू अनि सौस मा चोपेर खाने सेतो टाट। खाना को सौखीन ममात्र होई रा मेरी स्रीमाते शुशिला पनी तेतिने सौखीन चें। उनी पनी मेरो संगत मा परेर ठुल्टुला रेस्टरान मा खाना जाना मन पराउं दिनन। लंडन शार मा बिबिन्न प्रकार का खाना बेजने फूड कोठरू कहा का आँचन। खोजी-खोजी हमी तेया खाना गयों। बास्तम मा लंडन का फूड पात वा बिबिन्न फूड कोठरू मा खाना जान्दा रमाईलो वातावरन लेने खानालाई मीठो पारी देंचा। लंडन शार मलेस्तन दे आकरसक र रमाईलो लागचा। किनवाने यो शार येवरपका आरू शार बांदा एक तमई अलग किसिम को छा। येस पाली बेलायत मा एवटा कुडामा चाहिए आकाश जमेन को फरक पाएं। त्योहो त्यहार को महंगी। बैंक मा गई एक हजार डॉलर सार ता जंड़ै पाथ से पाउंड मात्र पाएं। येस पाली को शुचिला को र मेरो लंडन यात्रा एक किसिमले दोस्रो हनीमोन जसतो भाए पनी हामिलाई सामान हरु किन्ने एरा ठुलठुला होटोल हरुमा खाना जाने कुने इच्छा थिये न। बारकर का युवा युवतिले जस्ते अंगालो मारे रा लंडन को द्रिश्यावलोकन गर्णुमाने हामिलाई रमाईलो लाग्यो। ही जो को सपना अरके थियो। ही जो को दुनिया बेग ले थियो। ही जो को सपना अरके थियो। ही जो को दुनिया बेग ले थियो। आजाती मिलाई पाये पछे। सारा सुसार बती मेरियो। लंडन को हेंटन कोर्ट पैलेस को भब्पे तरबार लाई हामिले दुई खंटा लगाई अवलोकन कर्यो। थकाईले चूर भाये पछे। तेही तरबार को ठूलो बगाईचा मां मेच मां आराम गरता मश्रुशिलाको काख मां जंडे एक खंटा निदाए। सफा सुकर बातावरन नीलो आकाश निर्मल हरियो बगाईचा अले अले चीसो तर मधूरो घाम। तिस्तो बातावरन मां स्रीमतिको काखलाई तकिया बनायर सुत्न पाई निद्रा कसरी नलागोस। रंगिन प्रकृती मन्दा बातास हामेलाई हेरदै जुंचा आकास साधाई निदाउ जस्तो लाच्छा पादाती रू मख्मली काक। जिन्दकी मां हनी मोन भनेको एक चुटी मात्र मनावनी कुरा होई ना बारम बार मनावनु पर्छा नेपालमा हामिले इसको महत्तोलाई बुझने सके नौ। नेपालमा ब्यापारी हेरू ब्याहना छा बजे उठेरा पसलमा जान्छन। दिन भरी माल बेचेर पैसा कमाउन रूच आउँछन। अनी घर फर्के पची टन्ना खायर टेलिविशन हेर चन। रस्तती हाल चन। नत स्रीमाती सिता खैल्टाटा गार चन। नत छोरा छोराईको पड़ाई बारे रूची लेन चन। सरकारी कारेलेमा कामगार्ने कर्ब चाली हरको पनी तिस्ते खालको दिन चार्या चार। बिदाको दिन मा पनी साथियर सित तास खेलेर नैं समय बिताई दिन चन। परिवार भित्र भावनात्मक एकता रस्तामान जस्चिता ल्याउन प्रमणले धेरे मतत गर्छा। तेई बिचारली नेपाल प्रमण बर्ष उन्नैसे अंठनम बित्ताका हामीले आंतरिक परेटन लाई टेवादिन मनकामना गोर्खा पालपा बंधिपूर आदी रमनीय ठावरुको यात्राबारे सुचना प्रवाह गरी नेपाली हरुलाई परिवार सहीत घुम्नजाना मति मिलाई प्रेम गर्चू अथवा आई लव यू पान्ने शाब्त लाई हामी तेथी महत्तो दिन दैड़ू जबकी इनाई शाब्त हरुले दुई च्यानलाई एवटी प्राड मां समाहीत कर्ण मतत कर्चन ता सर्थ समय समय मां परिवार्शीत घुम्नजाने बानी हामीले बस्ताल नहीं भर्चू बाहीर घुम्नजानद हामी श्रीमतिलाई बिस्तारे अंगालो मार्चू गालामा खुसुक्त मुआइं पनी खांचू आफ्टा नानी हरूलाई कानमा राखेरे कथासू नाउँ छू रा इतियासिक स्तल हरू देखांचू मलायलाक्स इम्हायालू रभावुक छेलले जोईपोईको बंधन रपरिवार्क सम्रचनालाई मस्पूत बनाऊचू रयस्ता गोलस्तरिय नागरी खरूवाटने देशको बहुत्तिक्ता रभिवेकुस्तार अभिप्रिद्धू